नमस्कार दोस्तों, मेरे इस मंच अभिसार शर्मा पर मैं आपका स्वागत करता हूं एक बहुत ही बड़ी breaking News के साथ। और वो बड़ी breaking News आ रही है बॉम्बे हाई कोर्ट से। बॉम्बे हाई कोर्ट ने महाराष्ट्र सरकार में मंत्री नवाब मलिक पर अंकुश डालने से मना कर दिया है। किस मुद्दे पर? अब वो समीर वानखेडे को एक्सपोज करते रह सकते हैं। सरल शब्दों में कहा जाए, समीर वानखेडे के परिवार ने नवाब मलिक पर मानहानि का मुकदमा किया था कि वो समीर वानखेडे के बारे में गलत जानकारी जो है वो सार्वजनिक कर रहे हैं और उन पर अंकुश लगाया जाए और उन पर मानहानि का भी केस किया जाए। मगर जैसे कि आपके स्क्रीन पर मैं आपको दिखा रहा हूं, बॉम्बे हाई कोर्ट ने उन पर अंकुश लगाने से मना कर दिया है। साथ ही यह भी कहा है कि आप जो भी जानकारी सार्वजनिक तौर पर रखें, कृपया उसकी पुष्टि करके ही आप उसे सार्वजनिक तौर पर रखें। दोस्तों, एक करारा झटका है समीर वानखेडे के लिए, या यह कहा जाए समीर दाऊद वानखेडे के लिए, क्योंकि आपको यह समझना पड़ेगा नवाब मलिक ने उन पर क्या-क्या आरोप लगाए थे और चूंकि उन आरोपों को अब एक जमीन मिल गई है और वो आरोप सही मायने में अब सही साबित हो रहे हैं, क्योंकि देखिए अगर झूठे होते तो अदालत ने नवाब मलिक पर मानहानि का केस कर दिया होता। उनके आरोप क्या थे दोस्तों, और वो प्रमाण के साथ पेश कर रहे थे। सबसे पहले उन्होंने कहा कि समीर दाऊद वानखेडे के स्कूल और बर्थ सर्टिफिकेट से यह पता चलता है कि वो मुसलमान थे। अब जब आप पैदा मुसलमान हुए हैं तो आप यूपीएससी का एग्जाम, सिविल सर्विसेज का एग्जाम एक शेड्यूल कास्ट के तौर पर या एक जातीय सर्टिफिकेट के आधार पर नहीं दे सकते। तो सबसे पहली बात, नवाब मलिक का यह आरोप जो उन्होंने बाकायदा बीएमसी के एक दस्तावेज के जरिए पेश किया था, वो सही साबित हुआ है, क्योंकि अदालत ने इसे झूठा करार नहीं दिया है। दूसरा, आपके स्क्रीन पर दोस्तों एक के बाद एक ये तस्वीरें आ रही हैं। पहली तस्वीर है समीर दाऊद वानखेडे का निकाहनामा, उनकी जो पहली शादी हुई थी दोस्तों। और अब ये दूसरी तस्वीर देखिए, उनकी शादी जिसमें आप देख सकते हैं एक काजी के साथ समीर दाऊद वानखेडे दिखाई दे रहे हैं। और इससे यह पता चल रहा है कि नवाब मलिक जो कह रहे थे वो सही कह रहे थे। मैं आपको यह भी बतलाना चाहूंगा कि नवाब मलिक ने अपने आरोपों में कई चीजें उन पर कही थी। उन्होंने, जैसे कि आपको याद होगा, समीर दाऊद वानखेडे की जो बहन है यास्मीन वानखेडे, उनका एक इंस्टाग्राम की एक फोटो जो है वो डाली थी और उस फोटो के मुताबिक यास्मीन और समीर वानखेडे एक तस्वीर में बैठे हुए हैं और यास्मीन कह रही हैं कि अब हम घूमने जा रहे हैं और नीचे दुबई लाइफ लिखा हुआ था।
उस चीज को लेकर असमंजस जरूर बना हुआ है, मगर अदालत ने सही मायनों में जो है मान लिया है एक तरह से कि वो जो सबूत नवाब मलिक ने पेश किए थे वो सही थे। अब इसका क्या अर्थ हुआ? इसका अर्थ यह हुआ, अब जबकि अदालत ने उन कास्ट सर्टिफिकेट्स को, उन दस्तावेजों को या उन प्रमाणों को गलत नहीं माना है, इसका मतलब यह हुआ कि समीर दाऊद वानखेड़े का प्रवेश यूपीएससी में कुछ ऐसे कास्ट सर्टिफिकेट्स के जरिए हुआ, कुछ, कुछ ऐसे जातीय सर्टिफिकेट्स के जरिए हुआ जिन पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान लगा हुआ है। मैं ये नहीं कहता हूं कि झूठ है, मगर सवालिया निशान बना हुआ है। अब इसकी वजह से क्या हो सकता है दोस्तों? अगर यह पूरी की पूरी कार्रवाई जो है प्राकृतिक तरीके से, स्वाभाविक तरीके से आगे बढ़ेगी तो समीर दाऊद वानखेड़े का सिविल सर्विसेज में रहना, अपने पद पर बने रहना मुश्किल हो जाएगा। उन्हें अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ेगा। जी हां, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। समीर दाऊद वानखेड़े वो शख्स जिसने आपके स्क्रीन पर aryan khan को परेशान किया था, टॉर्चर किया था, और अगर मैं एक शब्द उनके लिए इस्तेमाल करूं, किडनैप किया था। और मैं किडनैप शब्द का इस्तेमाल बहुत जिम्मेदारी से इसलिए कर रहा हूं दोस्तों क्योंकि बॉम्बे हाई कोर्ट का ही आदेश इस मुद्दे पर आया था और उन्होंने यह कहा था कि समीर वानखेड़े ने या नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने aryan khan के खिलाफ जितने भी सबूत पेश किए सब बकवास है। और यही नहीं, बाकायदा व्हाट्सएप चैट सामने उभर आए थे प्राइवेट डिटेक्टिव किरण गोसावी के, और उस व्हाट्सएप चैट्स में यह पता चल रहा था कि पहले से ही लोगों को चिन्हित किया गया था, मार्क किया गया था ताकि उन्हें गिरफ्तार किया जाए। यानी कि aryan khan के खिलाफ पूरी साजिश रची गई, और यह साजिश किसने रची? समीर दाऊद वानखेड़े के नेतृत्व में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने। ये बातें मैं तमाम जो आपके सामने कह रहा हूं, नंबर एक, नवाब मलिक ने जो तमाम प्रमाण पेश किए अपने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के जरिए। नंबर दो, बॉम्बे हाई कोर्ट का आदेश आया जिसमें उन्होंने कह दिया कि सिर्फ व्हाट्सएप चैट्स के आधार पर हम इस निष्कर्ष पर नहीं पहुंच सकते कि aryan khan के ताल्लुकात जो हैं इंटरनेशनल ड्रग कार्टेल्स के साथ थे। हमें यह नहीं भूलना चाहिए दोस्तों कि सरकारी गवाह प्रभाकर सेल ने बाकायदा एक रिटन एफिडेविट में कहा था कि 18 करोड़ की वसूली का प्लान था और इसमें किरण गोसावी भी शामिल थे, और इस 18 करोड़ में से 8 करोड़ बकौल प्रभाकर सेल दिए जाने थे किसे? समीर दाऊद वानखेड़े को लेकर। आज मैं फिर सवाल पूछना चाहता हूं देश के गृह मंत्री अमित शाह से। अमित जी, आप मेरे इन सवालों का जवाब नहीं देते, मगर एक नागरिक होने के नाते, एक पत्रकार होने के नाते इन सवालों के जवाब लिए जाएंगे, और वो सवाल बहुत सरल है। अब जबकि अदालत ने नवाब मलिक पर मानहानि करने से मना कर दिया है, अब जबकि अदालत में समीर दाऊद वानखेड़े हार गए हैं, तो आप समीर वानखेड़े को क्यों नहीं नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो से हटा रहे? क्योंकि अब अदालत के इस फैसले की नजर में, अदालत के इस फैसले के प्रकाश में एक भी दिन उनका नौकरी में बने रहना मुश्किल हो जाता है। मैं फिर दोहरा दूं, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? मैं ऐसा आपके सामने इसलिए कह रहा हूं क्योंकि समीर दाऊद वानखेड़े के परिवार ने bombay highcourt में मानहानि का केस किया था नवाब मलिक में, जिसमें उन्होंने यह कहा था कि नवाब मलिक झूठ के आधार पर समीर वानखेड़े को टारगेट कर रहे हैं, निशाना साध रहे हैं। अदालत ने यह भी कहा था कि हम इस, इन तथ्यों की जांच करेंगे, मगर अब अदालत ने नवाब मलिक पर अंकुश डालने से, उन पर रोक लगाने से मना कर दिया है। और जाहिर सी बात है दोस्तों कि नवाब मलिक इसे अपनी बहुत बड़ी जीत मान रहे हैं। आपके स्क्रीन पर उनका ट्वीट, सत्यमेव जयते और मैं समीर वानखेड़े को एक्सपोज करते रहूंगा।
बोलने की आज़ादी सभी नागरिकों का मौलिक अधिकार है। जिम्मेदारी से कोई बोले तो उस पर पहरा या पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। उच्च न्यायालय के निर्णय का हम स्वागत करते हैं और निश्चित रूप से अन्याय के खिलाफ हमारी लड़ाई जारी रहेगी। सत्यमेव जयते।
यकीन मानिए दोस्तों, नवाब मलिक ने जो काम किया है वो काम कायदे से पत्रकारों को करना चाहिए था, कायदे से तमाम हकीकत को पत्रकारों को लाना चाहिए था, मगर उन्होंने नहीं किया। और मैं आपको बताता हूं कि इस पूरे मामले में नवाब मलिक ने कैसे पूरे खेल को पलटा, वो क्या-क्या चीजें आपके सामने लाते रहे। नंबर वन, उन्होंने सबसे पहले आपके सामने वो तथ्य पेश किया था कि आमिर फर्नीचर वाला और ऋषभ सचदेव, और ऋषभ सचदेव जैसे कि आप जानते हैं बीजेपी नेता मोहित कंबोज से जुड़ा हुआ था, उसका रिश्तेदार था, इन्हें पहले ही रिहा कर दिया जाता है, जिसमें aryan khan को सही मायने में आमिर फर्नीचर वाला ने निमंत्रण दिया था क्रूज पर आने के लिए। अब यह फर्क क्यों? नवाब मलिक ने सबसे पहले सवाल उठाया था कि यह फर्क क्यों कि aryan khan को तो आपने जेल में डाल दिया, मगर आमिर फर्नीचर वाला और ऋषभ सचदेवा जो कि बीजेपी के एक नेता का रिश्तेदार हैं, उन्हें आपने जल्द रिहा कर दिया। उसके बाद नवाब मलिक ने आपके सामने एक और प्रमाण पेश किया था कि किस तरह से इस रेड में मोहित मनीष भानुशाली नाम का बीजेपी का नेता शामिल था, किरण गोसावी जो कि एक प्राइवेट डिटेक्टिव था वो इस रेड में शामिल था। और आपने बार-बार वो तस्वीरें देखी होंगी जिसमें किरण गोसावी जो है वो समीर वानखेड़े के पीछे खड़ा हुआ है। किरण गोसावी, मैं आपको बता दूं, आपराधिक इतिहास का एक व्यक्ति है, एक आपराधिक इतिहास का आदमी, एक प्राइवेट डिटेक्टिव, आखिर एक रेड में क्या कर रहा था? और फिर समीर वानखेड़े के अपने कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में नवाब मलिक का यह दावा था कि वो जो है पिछड़ी जाति से नहीं है, उन्होंने गलत कास्ट सर्टिफिकेट पेश किया और वो पैदाइशी मुसलमान हैं। उनका परिवार लगातार ये दावे करता रहा ये सही नहीं है, नवाब मलिक गलत है, नवाब मलिक झूठ बोल रहे हैं, मगर आज अदालत ने उन्हें एक बहुत बड़ी जीत दी है दोस्तों।
मैं आपको फिर याद दिलाना चाहूंगा आज से एक साल पहले क्या हुआ था। आप भूल गए होंगे तो फिर याद दिला दूं। इन चेहरों को देखिए, deepika padukone, sara ali khan और shardha kapoor, साथ में Rhea chakraborty। पहले तीन नामों को बुलाकर sameer wankhede लगातार पूछताछ करते थे। Rhea chakraborty के खिलाफ मीडिया में लगातार जानकारी लीक की जा रही थी, झूठी जानकारी लीक की जा रही थी, और आज तक किसी चार्जशीट में Rhea chakraborty का नाम नहीं है। कोई प्रमाण उनके खिलाफ नहीं मिला दोस्तों। और यह तमाम जानकारी कौन मीडिया को लीक कर रहा था? यह तमाम जानकारी समीर दावूद wankhede मीडिया को लीक कर रहा था। फिर समीर दावूद wankhede की पत्नी जो हैं क्रांति आती हैं पत्रकारों के सामने, उद्धव ठाकरे को खत लिखती हैं कि एक मराठी लड़की होने के नाते मुझ पर निशाना साधा जा रहा है, मुझे टारगेट किया जा रहा है। और मैंने अपने कार्यक्रम में आपको बताया था कि यह कितनी बड़ी विडंबना है, कितनी बड़ी आयरनी है कि तीन तीन चार चार लड़कियों को समीर दावूद wankhede एक साल पहले टारगेट कर रहे थे। Rhea chakraborty की जिंदगी बर्बाद कर दी समीर दावूद wankhede ने अपने सेलेक्टिव लीक्स के जरिए, मीडिया के जरिए। और आज उनकी पत्नी लोगों के सामने आके कह रही हैं कि एक मराठी लड़की को टारगेट किया जा रहा है। हमारे हिंदू धर्म में सिद्धांत है कर्म का दोस्तों, जैसा कर्म करेगा वैसा फल पाएगा तू इंसान। खैर, हम सिद्धांतों पर विश्वास करते हैं, हम तथ्यों पर विश्वास करते हैं, कर्म पर नहीं। और वही तथ्य मैं इस मंच पर आपके सामने पेश करता हूं। और तथ्य यह है कि bombay highcourt में नवाब मलिक को बड़ी जीत मिली है और उस जीत के मुताबिक अब nawab malik sameer wankhede को एक्सपोज करते रहेंगे। sameer wankhede के परिवार ने जो दावा पेश किया था कि उनके जातीय सर्टिफिकेट को लेकर और उनके शादी के बारे में जो तमाम जानकारियां नवाब मलिक दे रहे थे, जो उनका दावा था झूठ है, अदालत ने इसे भी सिरे से खारिज कर दिया है। नमस्कार।